Welcome to lecture 17 of our DD Basu plus series. Total 40 lectures में हम DD Basu कंप्लीट करेंगे, साथ में हम लक्ष्मीकांत के कुछ एलिमेंट्स जो कि महत्वपूर्ण हैं और करंट से कनेक्शन जो भी आपकी पॉलिटी में ज़रूरी है वो हम कवर कर रहे हैं यहाँ पर। आज हम प्रेसिडेंट से शुरुआत कर रहे हैं, यूनियन Executive यानी कि पार्ट 5 ऑफ Indian Constitution. सबसे पहले प्रेसिडेंट एज अ पोजीशन का क्या रोल है, उसके बाद election, qualification, procedure. So that's how we are going to move in our lecture. Finally हम यहाँ पर एंड करेंगे। लास्ट में इस टॉपिक से जुड़ा हुआ एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी होगा, आपको अटेम्प्ट करना होगा। सबसे पहले यूनियन Executive मतलब क्या हुआ? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जरा फ्रेमिंग देखिए। पार्ट फोर ए तक हमने बात की थी, राइट, फंडामेंटल ड्यूटीज। पार्ट 4 में डीपीएसपी था, यानी कि एक तरीके से पहले हमने टेरिटरीज की बात करी, फिर सिटीजनशिप की बात करी, फिर Fundamental Rights की बात करी और फिर डीपीएसपी में सोशो इकोनॉमिक राइट्स की बात करी। राइट्स के बाद अब ज़रूरी था कि यूनियन के बारे में बताया जाए। अल्टीमेटली जो कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट है उसको इंप्लीमेंट कराना होगा, तो कौन कराएगा? तो यूनियन कराएगा। तो यूनियन में ओवरऑल सबसे पहले हम Executive की बात कर रहे हैं, क्योंकि Executive का जो हेड है वो प्रेसिडेंट को बनाया गया है। हमारे देश में जो प्रेसिडेंट की पोजीशन है वो नॉमिनल इन नेचर है, नॉमिनल हेड। नॉमिनल हेड का मतलब क्या होता है? यानी कि सिंबॉलिक हेड है। शायद शायद आप सोचेंगे कि अगर सिंबॉलिक केवल हेड है तो फिर हेड बनाने की जरूरत क्या थी? अगर सारी पावर प्राइम मिनिस्टर के पास ही है तो वाई नॉमिनल हेड? अच्छा, क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये वर्ड नॉमिनल हेड मेंशन है? नहीं, मेंशन तो नहीं है। लेकिन जिस तरीके से गवर्नमेंट से संबंधित सारी पावर प्राइम मिनिस्टर के पास है, लेकिन सिंबॉलिकली जो भी Executive यानी कि जो पॉलिसीज बनी है उनका जो इंप्लीमेंटेशन होता है वो in the name of president होता है, in the name. That is why हम कहते हैं कि नॉमिनल है, यानी कि रियल पावर नहीं है। एक कंपैरिजन ड्रॉ किया जाता है विद क्राउन, यानी कि ब्रिटिश क्राउन के पास भी सिंबॉलिक पावर रह गई है, रियल पावर वहां की पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट में जिस सरकार को बहुमत मिला, मतलब जिस पार्टी को बहुमत मिला, जिसकी सरकार बनी, उसके पास है। तो यानी कि कहीं ना कहीं उससे कंपैरिजन ड्रॉ किया जाता है। जब भी हम पार्लियामेंट वर्ड यूज करते हैं तो उसमें लोकसभा, राज्यसभा और इसके अलावा कौन आता है? लोकसभा, राज्यसभा और फिर आता है प्रेसिडेंट। यानी कि कोई भी बिल लॉ तब तक नहीं बन सकता जब तक प्रेसिडेंट उस पर हस्ताक्षर ना कर दें, साइन ना कर दें, यानी कि प्रेसिडेंट की एसेंट जो है वो ज़रूरी होती है। तो ये तो पता लगा कि ठीक है हेड है, लेकिन कौन बन सकता है प्रेसिडेंट? क्वालिफिकेशन क्या है, इलेक्शन प्रोसीजर क्या है? देखिए, क्वालिफिकेशन में जो मिनिमम एज है वो है 35 इयर्स। हम क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं, मिनिमम एज 35 इयर्स।
सिटीजन होना चाहिए इंडिया का, साथ में should be qualified to be member of Lok Sabha. ये सारी बातें मैंने यहां पर भी मेंशन की हुई हैं, राइट। आगे भी qualified to be member of Lok Sabha. अब सवाल ये उठता है ये क्यों पॉइंट दिया गया? पॉइंट देने का पर्पस ये था कि अल्टीमेटली लोकसभा राज्यसभा को मिलाकर प्रेसिडेंट उसका भाग है। प्रेसिडेंट किसी भी एक सदन का सदस्य नहीं हो सकता, मींस प्रेसिडेंट कभी भी लोकसभा या राज्यसभा का मेंबर नहीं होगा, लेकिन इंटीग्रल पार्ट होगा पार्लियामेंट का। इसको ध्यान रखिएगा, इंटीग्रल पार्ट ऑफ पार्लियामेंट, क्योंकि पार्लियामेंट एज अ वर्ड में प्रेसिडेंट जो है वो इंपॉर्टेंट है, राइट। एक और पॉइंट, ठीक है, थर्टी फाइव ईयर्स एज है, सिटीजनशिप है, लोकसभा के मेंबरशिप के लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो इनके पास हो। लेकिन देखिए एज का डिफरेंस है। अगर आपको लोकसभा का मेंबर बनना है तो मिनिमम एज ट्वेंटी फाइव ईयर्स चाहिए, लेकिन प्रेसिडेंट बनना है तो मिनिमम एज थर्टी फाइव ईयर्स चाहिए। लेकिन इस पॉइंट को जोड़ा इसलिए गया था कि इसके अलावा लोकसभा के मेंबर्स की जो अन्य क्वालिफिकेशन पार्लियामेंट में बाय लॉ डिटरमाइन कर सकती है, वो सब जो है राष्ट्रपति पर भी एक तरीके से हम मानेंगे कि भाई राष्ट्रपति आप भी इन क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हो। तो राष्ट्रपति के लिए अलग से कोई कानून लाने की जरूरत नहीं है। लोकसभा के मेंबर्स की क्वालिफिकेशन के लिए बनने वाले अन्य कानून जो कि उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं, तो वो हम मानकर चलेंगे राष्ट्रपति पर भी लागू होते हैं। एक और क्राइटेरिया था कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं हो सकता कि प्रेसिडेंट साथ साथ किसी और गवर्नमेंट पोजीशन पर हैं, किसी और सरकारी पद से रेन्यूमरेशन या बेनिफिट्स ड्रॉ कर रहे हैं। अगर कोई एमपी या फिर एमएलए लोग मान लीजिए प्रेसिडेंट बन जाते हैं, तो ऐसे में उनको एमपी या एमएलए के पद से अपने आप को बेसिकली खाली करना होता है उस पद को, it is deemed to be vacated. यहां पर एक इंटरेस्टिंग ट्रैप क्वेश्चन बनता है, थोड़ा मैं उसको बता दूं फिर हम आगे बढ़ेंगे, कहानी को लेकर इलेक्शन पर चलेंगे। अगर कोई सिटिंग प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, यूनियन या फिर स्टेट का मिनिस्टर है या फिर गवर्नर है, तो अगर ये सिटिंग है और इस वक्त ये चुनाव लड़ रहे हैं, तो ऐसा नहीं माना जाता कि भाई आप ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वाली पोजीशन आ रही है। वैसे तो जैसी कोई भी राष्ट्रपति बनेगा तो इन पदों को खाली करेगा, लेकिन इन पदों पर रहते हुए भी राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा जा सकता है। जैसे ही आप राष्ट्रपति डिक्लेयर होंगे तो आप उस पद को खाली कर देंगे। मैंने क्या क्या बताया? प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, गवर्नर और मिनिस्टर। मिनिस्टर चाहे यूनियन को हो, स्टेट के हो, इस तरीके से ट्रिक ध्यान रखिएगा। प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, गवर्नर और मिनिस्टर चाहे यूनियन के हो, स्टेट के हो, वो अगर सिटिंग भी हैं तो भी वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं। ये बात क्लियर है आपको? अब बात करते हैं इलेक्शन की। अभी तो हम क्वालिफिकेशन की बात की। इलेक्शन इनडायरेक्ट है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इसको लेकर एक डिबेट आई कि कई लोगों ने कहा कि क्योंकि प्रेसिडेंट अल्टीमेटली हेड है, मतलब हेड है, मतलब हेड ऑफ द स्टेट तो प्रेसिडेंट है, तो ऐसे में प्रेसिडेंट के इलेक्शन को डायरेक्ट क्यों ना कराया जाए, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज से कराया जाए।
क्योंकि हम कह रहे हैं कि इंडिया एक रिपब्लिक है और रिपब्लिक यानी गणतंत्र का मतलब होता है जहां पर हेड जो है वो जनता द्वारा चुना गया है। तो इस पर जवाहरलाल नेहरू जी खड़े हुए और उन्होंने कहा कि नहीं, ये दो कारणों से ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, यानी कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के आधार पर हम राष्ट्रपति का चुनाव हमें नहीं कराना चाहिए। दो कारण। नंबर वन, एक तो प्रेसिडेंट को हम इतनी पावर दे नहीं रहे कि भाई इतना महत्वपूर्ण पद बन गया है कि डायरेक्ट जो है हम इस पे इलेक्शन कराएं लोगों से, क्योंकि इतनी महत्वपूर्ण पोजीशन हम नहीं दे रहे, मतलब सिंबॉलिकली सबसे ऊपर है, बट फंक्शनैलिटीज की बात करें तो functionalities more over prime minister के पद में है। तो बेस्ड ऑन फंक्शनैलिटी डेमोक्रेसी की जो ट्रू स्पिरिट है वो ऑलरेडी हमने लोकसभा के इलेक्शन के थ्रू जो सरकार बन रही है उससे दिखा दी है। तो इस वजह से ये तो wastage of time and money होगा। एक तो ये पॉइंट बोला उन्होंने। दूसरा बोला कि अगर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों, दोनों में एलिमेंट ऑफ डायरेक्ट इलेक्शन है, हालांकि बता दूं प्राइम मिनिस्टर पद के लिए भारत में कोई चुनाव नहीं होता, there is no direct election for the position of prime minister in India. Prime minister पद के लिए कोई चुनाव होता ही नहीं, इलेक्शन ही नहीं होता, तो फिर प्राइम मिनिस्टर बनते कैसे हैं? वो तो लोकसभा एमपीज का चुनाव होता है। जब 50% से ज़्यादा किसी लोकसभा में एमपीज या फिर गठबंधन यानी कि एक पार्टी या फिर ग्रुप ऑफ पार्टीज ने मिलकर कहा हमारे 50% से ज़्यादा एमपीज हैं लोकसभा में, तो फिर वो रिटर्न रिकमेंडेशन देते हैं राष्ट्रपति साहब को कि सर इन व्यक्ति को हमारा लीडर हम मानते हैं, तो इनको आप प्रधानमंत्री पद की शपथ दिला दीजिए। तो क्या इलेक्शन हुआ था? मैं एक और एक स्टेटमेंट बोल रहा हूं, आप बताइएगा ट्रू है कि फॉल्स। अगर मैं कहूं there is no direct election in case of position of prime minister in India, actually there is indirect election. तो मतलब ये स्टेटमेंट से आप मर्म समझ गए होंगे। मैंने कहा कि डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता प्रधानमंत्री पद के लिए, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। बताइए स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है? सबको जवाब देना है। Come on, I hope my voice is clear to you. मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर पोजीशन के लिए इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता। स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है? मैं इसलिए बातों को क्लियर कर रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं एक एक वर्ड को बिल्कुल आपके लिए ओपन कर दूं, उसके बाद चीजें कनेक्ट होती चली जाएंगी। बताइए, देखिए देखिए नतीजे आने लग गए हैं and students are saying true, है ना। स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि भाई प्राइम मिनिस्टर पोजीशन का इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, डायरेक्ट नहीं होता, है ना। शुभांग भी कह रहे हैं, रुवेल भी कह रहे हैं, ट्रू। आंसर है फॉल्स।
आंसर फॉल्स। क्या बात है, पूरी क्लास ट्रू बता रही है, तो मजा ही आ गया। आंसर है फॉल्स। अब सुनिए फॉल्स क्यों है। अब मुझे लग रहा है थोड़ा सा क्लास का लेवल और क्लास की अटेंशन थोड़ी इंप्रूव होगी, राइट। हल्के में नहीं लेंगे आप चीज़ को। देखिए फॉल्स इस वजह से क्योंकि इलेक्शन का मतलब ये होता है कि भाई बाकायदा चुनाव होगा और चुनाव में एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट दोनों तरह की कंसेंट आएंगी। आप कहेंगे कुछ ज़्यादा बड़ी बात कर दी है सर आपने, लक्ष्मीकांत में ऐसा नहीं लिखा। अरे जो चीज़ें लक्ष्मीकांत में जैसे नहीं लिखी या DD Basu में लिखी हैं तो उसी वजह से तो आप यहाँ पर आए हैं, है कि नहीं? क्वेश्चन बन सकता है। सुनिए जरा, प्राइम मिनिस्टर के पोजीशन का इनडायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता। कारण, जब भी मैं इलेक्शन वर्ड यूज करता हूं तो इलेक्शन का मतलब होता है कि बाकायदा वोटिंग होगी जी, और वोटिंग में कुछ पॉजिटिव में वोट करेंगे तो कुछ नेगेटिव में वोट करेंगे, फिर नंबर ऑफ वोट्स मेजॉरिटी के आधार पर, मेजॉरिटी वोट्स के आधार पर डिसाइड होगा कि भाई कौन पीएम बनेगा। क्या प्राइम मिनिस्टर के लिए ऐसा होता है? नहीं, ऐसा होता ही नहीं है। अरे जो आम जनता है, ये ये जनता एक्चुअली वोट डालती है किसके इलेक्शन में? लोकसभा के इलेक्शन में। अब लोकसभा के इलेक्शन में केवल जिसके 50% से ज़्यादा आ गए, केवल वही लोग एक्चुअली एक लेटर लिखते हैं और वो लेटर देते हैं प्रेसिडेंट साहब को कि सर हमारे 50% से ज़्यादा आ गए हैं, तो इस वजह से आप प्लीज़ इस व्यक्ति को पीएम बना दीजिए। तो प्रेसिडेंट साहब कहेंगे कि अच्छा भैया सही बात है, ये तो 50% से ज़्यादा बैठ रहे हैं, लो बना दिया। क्या जो अन्य लोग थे उन्होंने अब पार्टिसिपेट किया था एट दिस लेवल? क्या इस एक्सरसाइज में अदर जो लोग थे, अदर जो एमपीज थे लोकसभा के, वर दे पार्टिसिपेटिंग? नहीं। तो इसी वजह से we do not use the word election in case of prime minister. In every standard book you are going to use the word appointment. कहने का मतलब ये हुआ कि एक वर्ड तो होता है इलेक्शन और एक होता है अपॉइंटमेंट। तो we use the word appointment कि prime minister is appointed by honourable president. ये बात अगर क्लियर हो गई हो तो मेंशन क्लियर, मतलब ये स्टार्टर था हमारा, ठीक है। तो अभी मेन कोर्स बाकी है, तो आई थिंक आपकी अटेंशन अब आ गई होगी क्लास में, तो शुरू करें आगे। ये बात क्लियर है आपको? अगर ये बात क्लियर है तो मेंशन क्लियर। छोटी छोटी बारीकियां ही तो हैं।
क्लियर? Now indirect election, अब ये तो बता दिया मैंने कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में डिसीजन ये हुआ कि भाई इनडायरेक्ट इलेक्शन कराएंगे प्रेसिडेंट का, ठीक है। मैं शब्द बताना चाह रहा था क्लियर, इस वजह से मैंने आगे भी आपको समझाई बात। जवाहरलाल नेहरू जी का पॉइंट जो है वो जीता, मैक्सिमम लोगों ने इस बात का समर्थन किया और फाइनली फैसला हुआ कि इनडायरेक्ट इलेक्शन कराएंगे। इनडायरेक्ट इलेक्शन में फैसला लिया गया कि जितने भी इलेक्टेड जितने भी इलेक्टेड एमपीज होंगे और एमएलएज होंगे वो वोट डालेंगे। सीधी बात, इलेक्टेड एमपीज और एमएलएज वोट डालेंगे। UPSC यहां से क्वेश्चन पूछती है कि स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर वोट डालेंगे क्या? बच्चा सोचता है ये तो पढ़ा था हमने, इलेक्टेड एमएलएज डालते हैं, एमएलसी का नहीं पढ़ा था, याद नहीं आ रहा क्या हो सकता है कि नहीं हो सकता। अरे अरे एमएलसी, हम यहाँ जब बात करें एमएलए तो एमएलसी कहाँ से आ गया, समझ रहे हैं? तो इलेक्टेड एमएलएज हैं। एक बच्चा कंफ्यूज होता है, sir nominated MPs of Rajya Sabha वो डालेंगे क्या? अरे केवल जब तीन ही शब्द याद रखने हैं, इलेक्टेड एमपीज एमएलएज, उसके बाद ये तिगड़म जो है, इस तिगड़म तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। यानी कि जब मैंने कह दिया कि इलेक्टेड एमपीज, तो इलेक्टेड एमपीज चाहे लोकसभा के हों चाहे राज्यसभा के हों। जब मैंने कह दिया इलेक्टेड एमएलएज, अब एमएलएज चाहे स्टेट में हो चाहे वो तीन यूटीज में हो, क्योंकि तीन यूटीज में हमारे एमएलए होते हैं ना भाई, दिल्ली, पुडुचेरी और जे एंड के, इन तीन यूटीज में एमएलए होते हैं कि नहीं होते हैं? जे एंड के बन जाएंगे चुनाव के बाद, मतलब कानूनी रूप से वहां पर लेजिस्लेचर बनेगा। तो ये वाली चीज तो रटने की जरूरत नहीं, अगर केवल आप तीन वर्ड ध्यान रख लो, elected MPs and MLAs. Clear बात? चलो आगे चलते हैं कि भाई ऐसा ही क्यों बनाया गया, इन्हीं को क्यों पावर दी गई चुनाव में। तो ये तो पता लगा कि भाई आम जनता को देने से तो कुछ फायदा था नहीं, राइट। इतना बड़ा एक्सरसाइज कराएं चुनाव का प्रेसिडेंट के लिए, राइट, कॉन्फ्लिक्ट भी हो जाएगा प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर में। ये भी एक पॉइंट आया कि भाई प्रेसिडेंट कहेंगे कि भाई डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी में मुझे सिर्फ सीधे तौर पर जनता ने चुना है, तो मैं आपके हिसाब से नहीं चलूंगा, मैं अपने हिसाब से चलूंगा। दिक्कत हो सकती थी, कॉन्फ्लिक्ट हो सकता था, राइट। तो ऐसे में इस कॉन्फ्लिक्ट को हटाया, कहा कि आप तो इनडायरेक्ट इलेक्शन से जाएंगे। यहां पर एमएलएज को रोल इस वजह से दिया गया क्योंकि देखो प्रेसिडेंट जो है पूरे इंडियन यूनियन के हैं, है कि नहीं? तो ऐसे में जिसमें स्टेट भी आती हैं तो स्टेट का भी स्टेक होना चाहिए जो भी हेड बनाया जा रहा है। इसके अलावा जब हम प्रेसिडेंट की लेजिस्लेटिव पावर पढ़ते हैं तो इवन कई बार गवर्नर जब अपने जो स्टेट का बिल होता है उसको रिजर्व कर देते हैं प्रेसिडेंट के लिए, तो वहां पर प्रेसिडेंट के पास होल्ड आ जाता है कि भाई स्टेट में कोई कानून लागू होगा कि नहीं होगा, राइट। प्रेसिडेंट की पोजीशन के पास पावर होता है कि प्रेसिडेंट रूल लगेगा कि नहीं लगेगा। तो यानी कि स्टेट के अफेयर्स पर भी प्रेसिडेंट का कुछ रोल तो है भाई, तो इस वजह से स्टेट का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर जरूरी था, ठीक है। तो स्टेट के एमएलएज को यहाँ पर पावर दी गई। तो मुझे लग रहा है कि अब ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर इस बात को मैं अब समझाना चाहता हूँ। Proportional representation and single transferable vote, ये दो वर्ड यूज किए गए for the election of president. अब जरा एक एक, एक करके, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, इसका मतलब ये होता है कि जो वोट होगी वो वेटेड होगी। वेटेड का मतलब यानी कि हर स्टेट और जो यूनियन है तो इन सब का जो वोट का प्रोपोर्शन होगा उसको फेयर बनाने के लिए उसको लिंक करा गया पॉपुलेशन से, यानी कि जिस स्टेट में पॉपुलेशन कम तो उसका राष्ट्रपति के चुनाव में वेटेज भी तो उसके अनुसार ही होना चाहिए। जिस स्टेट में पॉपुलेशन ज़्यादा तो ऐसे में उस स्टेट के एमएलएज का जो रोल है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वो भी तो उसी प्रोपोर्शन में होना चाहिए, है कि नहीं? तभी तो सही इलेक्शन बनेगा। तो यानी कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में ऐसा नहीं होता कि ईवीएम यूज होती है जी, ईवीएम यूज नहीं होती कि हर M L, MP and MLA, button press कर रहे हैं और वो एक वोट काउंट हो रही है, ऐसा नहीं होता। यहाँ पर होता क्या है, बैलेट से होता है, और बैलेट में भी यहाँ पर सिंगल ट्रांसफर वोट कहा गया है ना, तो इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पर बाकायदा ऐसे बैलेट पेपर मिलता है, ठीक है। और ये बैलेट पेपर इलेक्शन कहाँ होता है, लोकसभा में अलग होता है, राज्यसभा में अलग बूथ लगता है, पूरे देश में जो विधानसभाएं हैं, राज्य हैं, वहां पर अलग बूथ लगते हैं। इलेक्शन कराता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कराता है। इस बैलेट पेपर में जैसे नेम हो गया, यहाँ पर नंबरिंग होती है, चॉइसेस होती है। जैसे कि अगर हम इस क्लास में इलेक्शन कराना चाहें और हमने माना कि मान लीजिए we have candidates like Shubhang, Mahendra और मयंक एंड श्रुति, ठीक है, ऐसा बना देते हैं कुछ, ठीक है। तो अब यहाँ पे एमएम में थोड़ा कंफ्यूज हो जाएगा आपको, तो चलिए कुछ अब हम क्या करा रहे हैं, हम प्रेसिडेंट का चुनाव करा रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ी अटेंशन यहाँ पर मैं आपकी चाहूँगा, ऐसा समझ में आ जाएगा आपको कि आज के बाद भूलोगे नहीं, ठीक है। जहाँ जहाँ से प्रीवियस क्वेश्चन आ रहे हैं वो भी मैं बता दूंगा, ध्यान से सुनिए। हमारे पास एक कैंडिडेट है शुभम, ठीक है, एक, एक है हमारे पास मयंक, एक है हमारे पास पूजा, ठीक है, ऐसे, ठीक है, वन टू थ्री, ऐसे ही शुभम, मयंक एंड पूजा, शुभम, मयंक एंड पूजा, ठीक है। This is how the ballot papers are going to be.
अब यहां पर इलेक्शन में आपको वोट करना है, कैसे? जैसे आप एमपी एमएलए हैं तो आपको ना प्रेफरेंस देनी है। जैसे कि हो सकता है कोई पूजा को फर्स्ट प्रेफरेंस दे, सेकंड मयंक को दे, थर्ड इनको दे, कोई शुभांग को फर्स्ट दे, मयंक को सेकंड दे, पूजा को थर्ड दे, कोई इनको फर्स्ट दे, इनको सेकंड दे, इनको थर्ड दे। तो इस तरीके से अलग अलग वेरिएशंस हो सकते हैं, ठीक है। अब इन वेरिएशन के बाद होगा क्या, जब काउंटिंग होगी वोट की, तो मान लीजिए यहां पर काउंटिंग हो रही है, तो अब पहले फर्स्ट प्रेफरेंस देखते हैं। तो इसे सबसे पहले पूजा का हमने एक अलग से ब्लॉक बना दिया और फर्स्ट प्रेफरेंस जिसमें पूजा को मिली थी इनके वाले सारे बैलेट पेपर्स को हमने यहां पर रखना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। ऐसे ही हमने यहां पर शुभांग वाला रखा बैलेट पेपर और ऐसे ही यहां पर हमने मयंक वाला रखा, ठीक है। अब हमें देखना है कि टोटल जो वोट कोटा है, कारण यहां पर हर वोट इक्वल नहीं है। हर वोट इक्वल का मतलब है सारे राज्यों के एमएलएज का वोट इक्वल नहीं है, ठीक है। अलग अलग राज्य के एमएलए का अलग अलग वोट वैल्यू, एमपीज का तो सेम है। आप कहोगे सर ये क्यों धोखाधड़ी करी? धोखाधड़ी नहीं है, अरे अभी वर्ड यूज किया था प्रोपोर्शनल, तो यानी कि अलग अलग स्टेट में जब पॉपुलेशन अलग अलग है तो जाहिर सी बात है उसी हिसाब से तो उसको वेटेज देना है प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, तो इस वजह से वोट वैल्यू में भी हमें डिफरेंस करना पड़ेगा। अब यहां पर टोटल वोट वैल्यू जिसकी 50% से ज्यादा बैठी उसको माना जाएगा राष्ट्रपति के चुनाव में कि भाई वो बन गया है राष्ट्रपति। कैसे? एमपी के वोट की वैल्यू निकाल लेंगे भाई कितने एमपी के वोट की वैल्यू पूजा के फेवर में आई है। जैसे कि दो एमपी ने दी और एक, एक एमपी की वोट की वैल्यू टू है, तो यानी कि पूजा को अब मिल गए फोर मार्क्स, ठीक है, फोर वोट वैल्यू, ठीक है। पता लगा कि उत्तर प्रदेश में भी यही कैंडिडेट थे भाई, पूरे देश के लिए यही कैंडिडेट है, तो पता लगा वहां पर जो एक एमएलए की वोट की वैल्यू है वो है 1.5, ठीक है, उत्तर प्रदेश में मान लीजिए, तो वहां पर दो वोट मिल गए पूजा को, तो यानी कि टू मल्टीप्लाई वन पॉइंट फाइव तीन, तो चार और तीन सात, ठीक है। तो इस तरीके से पूरे देश में पहले बैलेट पेपर टल जाते हैं, बैलेट पेपर की काउंटिंग होती है सबसे पहले, ठीक है। काउंटिंग के बाद अब देखा जाता है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वोट वैल्यू किसकी बैठ रही है। अगर किसी की भी नहीं बैठी तो देखा जाएगा जो सबसे पीछे है उसको हटा दो। तो इस केस में जो है मयंक आपको जाना होगा, इस इलेक्शन में तो आप जीत नहीं पाए, अगली बार ट्राई करिएगा। तो मयंक तो गए, ठीक है। अब मयंक के जो बैलेट पेपर हैं, अब बात बारी आ गई है उनको ट्रांसफर करने की, तभी वर्ड यूज किया गया सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। अब जरा मयंक का बैलेट पेपर देखिए, यानी कि ये सब वो बैलेट पेपर थे रेस्पेक्टिव कैंडिडेट्स के जिनमें इनको फर्स्ट प्रेफरेंस मिली थी। जो लास्ट आया है उसको हटाना पड़ेगा भाई। हटाया तो देखा मयंक, तुम्हें जिस बैलेट पेपर में फर्स्ट प्रेफरेंस मिली थी उसमें सेकंड प्रेफरेंस किसको मिली थी? पता लगा सेकंड प्रेफरेंस तो शुभांग को मिली थी। तो चलो भाई ये बैलेट पेपर ट्रांसफर कर दो शुभांग के नाम पर। तो यानी कि ये वोट वैल्यू किसकी हो गई? शुभांग की हो गई। अब अब समझ में आपको इसका वर्ड का मतलब, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, यानी कि सिंगल वोट ट्रांसफर हो रही है in case there is no clear majority for one person. अब और भी बैलेट है तो पता लगा नेक्स्ट वाले बैलेट में सेकंड प्रेफरेंस पूजा को मिली थी। तो इस तरीके से हम देखते रहेंगे। तो पता लगा कि नेक्स्ट फिर हमने ओपन किया, फिर मयंक को मिली है, फिर मयंक को मिली है। तो इस तरीके से देखकर हमें पता लगा कि भाई मयंक तुमने तो 50% ज़्यादा वोट वैल्यू ले ली। तो अगर मयंक ने ले ली है तो यानी कि मयंक हो गए हैं अब डिक्लेयर एज प्रेसिडेंट। ठीक है, तो नाउ मयंक इज प्रेसिडेंट. तो मयंक नहीं, मयंक तो निकल गए, शुभांग इज प्रेसिडेंट. मयंक तो आउट हो गए रेस से, शुभांग बिकेम प्रेसिडेंट। तो मयंक आउट हो गए, पूजा सेकंड वाले काउंट में आउट हो गई, तो अब शुभांग बन गए, तो शुभांग शुभांग बन गए प्रेसिडेंट। क्लियर है बात? तो ये हो गया आपका सिंगल ट्रांसफर। तो आपको याद आया प्रोपोर्शनल और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट है इसमें, UPSC ने प्रीलिम्स में यहां से एक क्वेश्चन पूछा था वोट वैल्यू से। अब आप अपनी लक्ष्मीकांत खोलोगे तो वहां पर ना वोट वैल्यू का फॉर्मूला दिया हुआ है। बच्चे सोचते हैं यार इक्वेशन से क्वेश्चन तो नहीं आएगा, कोई क्वेश्चन इक्वेशन से नहीं आता। पर्पस केवल ये है कि आप समझो कि एक्चुअली वोट वैल्यू निकलती कैसे, इतना बस। जैसे वोट वैल्यू ऑफ एमएलए, तो मान लीजिए एमएलए एक पर्टिकुलर स्टेट के, भाई स्टेट के तो एमएलए होंगे, राइट। मैं कह रहा हूं स्टेट वन, स्टेट वन, ठीक है, इनकी वोट वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकलेगी? सबसे पहले तो टोटल पॉपुलेशन। अब रटने की जरूरत नहीं है, आप खुद समझो यार टोटल पॉपुलेशन क्यों रखी है हमने इसमें वोट वैल्यू निकालने में। अभी बताया था प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में मतलब हमें पॉपुलेशन एज अ क्राइटेरिया मानकर चलना है, तभी तो फेयर बनेगा ना, तभी तो यूनिफॉर्मिटी आएगी, राइट, कि भाई पॉपुलेशन के हिसाब से वोट वैल्यू एलोकेट की गई है, किसी राज्य के साथ गलत नहीं हुआ। So total population of state one, उसी स्टेट की बात कर रहे हैं, divided by total number of elected MLAs.
अब देखिए पहले बुक्स में हर जगह इलेक्टेड एमएलएज लिखा आता था, क्योंकि पहले क्या था कि एक एंग्लो इंडियन एमएलए नॉमिनेट कर सकते थे honourable governor in state legislative assembly, लेकिन क्योंकि अब एंग्लो इंडियन वाला पॉइंट खत्म ही कर दिया गया है लोकसभा से भी और विधानसभाओं से भी, तो अब केवल यहाँ पर अगर टोटल नंबर ऑफ एमएलएज भी लिखें तो मतलब ही होगा कि भाई एमएलएज तो इलेक्टेड ही बनते हैं, नॉमिनेटेड नहीं बनते। एमएलएज की बात कर चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से निकलती है वोट वैल्यू ऑफ एमएलए, ठीक है। अगर कहा जाए vote value of MLAs of all state in presidential election remains same, statement would be true और फॉल्स? बताइए भाई। आंसर है फॉल्स। अलग अलग होगी ना, अलग अलग स्टेट के अलग अलग पॉपुलेशन, अलग अलग स्टेट के अलग टोटल नंबर ऑफ एमएलएज, तो जाहिर सी बात है वोट वैल्यू अलग अलग एमएलए की अलग अलग होगी, है कि नहीं? अच्छा, अब आपके दिमाग में आना चाहिए sir vote value of MP क्या होगी, क्योंकि एमपी भी तो वोट डाल रहे हैं, एमपी इलेक्टेड एमपीज, भाई चाहे आप इलेक्टेड ना भी लिखो तो भी चलेगा यहाँ तो, क्योंकि भाई जब हम कह ही रहे हैं कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में जो वोट डाल रहे हैं वो एमपीज, राइट। क्या होगी? देखिए total vote value of all MLAs, सभी एमएलएज की वोट वैल्यू, यानी कि स्टेट वन के वोट वैल्यू, स्टेट टू की वोट वैल्यू एटसेट्रा। अगर उत्तर प्रदेश में एक एमएलए की वोट वैल्यू टू निकल कर आती है, ठीक है, और मान लीजिए चार सौ एमएलए हैं, तो कितनी हो गई उत्तर प्रदेश की वोट वैल्यू? 400 मल्टीप्लाई बाय टू, 800। इसी तरीके से मिजोरम, सिक्किम, गोवा, एमपी, बिहार, राजस्थान, सभी एमएलएज की vote value multiply by total number, तो पता लग जाएगा कि भाई इस स्टेट की वोट वैल्यू कितनी है एमएलएज की, और डिवाइड कर दीजिए total number of elected MPs. यहाँ तो इलेक्टेड लिखना जरूरी है भाई, देखो नॉमिनेटेड एमपीज भी होते हैं क्योंकि राज्यसभा में होते हैं, राइट। तो इससे निकलती है आपकी वोट वैल्यू ऑफ एमपी। अगर ये कहा जाए vote value of Lok Sabha MP and Rajya Sabha MP in presidential election remains same, statement would be true और false? Come on fast reply. अगर ये कह दिया जाए कि लोकसभा के एमपी और राज्यसभा के एमपी की वोट वैल्यू सेम होती है in presidential election, statement would be true और false? Answer would be true. कारण क्योंकि यहां पर के, यहां पर केवल एमपी लिखा मैंने, और इसी एमपी में लोकसभा के भी एमपी आ गए, राज्यसभा के भी एमपी आ गए, क्योंकि इलेक्टेड एमपी जो हैं, जो वोट कर रहे हैं, उनके लिए एक ही फॉर्मूला रखा हमने। यहां तो अलग अलग स्टेट के लिए अलग अलग था, अलग अलग स्टेट के एमएलए के लिए, यहां तो एक ही एक ही फॉर्मूला है, ठीक है ना। बात समझ में आई? तो यानी कि एक ही वैल्यू होगी। क्लियर है बात?
एक और बात ध्यान रखिएगा, ये तो आपको समझ में आ गया, अगर किसी को राष्ट्रपति चुनाव लड़ना है तो जो टोटल इलेक्टोरल कॉलेज होती है, इलेक्टोरल कॉलेज शब्द का मतलब होता है जो लोग वोट डाल सकते हैं राष्ट्रपति चुनाव में, उनको हम कहते हैं इलेक्टोरल कॉलेज, ठीक है। तो उसमें से 50 प्रपोजर्स होने चाहिए, 50 सेकेंडर्स होने चाहिए। प्रपोजर्स का मतलब कि भाई हम प्रपोज करते हैं जी इनका नाम कि इनको राष्ट्रपति चुनाव में खड़ा होना चाहिए, फिर अलग से कुछ 50 होने चाहिए जो सपोर्ट करें कि हाँ जी बना दो, चुनाव लड़ा दो, ठीक है। तो मुझे लग रहा है अब ये इलेक्शन, अब जो आपने सुना है मुझसे समझा है इलेक्शन प्रोसेस, अब उससे कनेक्टेड एक स्टेटमेंट आपके सामने बता रहा हूँ, ठीक है। Uniformity in representation of different states at election and total number of elected MLAs of each state. अब जब बच्चा ये स्टेटमेंट पढ़ता है ना UPSC प्रीलिम्स में, तो लगता है ये कुछ ज्यादा गहरी बात होगी, कोई ज्यादा गहरी बात नहीं। यहां पर यूनिफॉर्मिटी का मतलब है कि भाई देखो पॉपुलेशन के आधार पर एलोकेशन हुआ है, तो फॉर्मूला सबके लिए वही है, ठीक है ना। President shall be representative of the nation as well as people, और इसी वजह से हमने स्टेट के एमएलएज का भी पार्टिसिपेशन लिया है। ये मैंने आपको बता दिया क्यों डायरेक्ट इलेक्शन जरूरी नहीं था, right. Real power prime minister के पास है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास है, और टाइम बचेगा। क्वालिफिकेशन आपको सब क्लियर है मुझे लग रहा है, ये चार क्वालिफिकेशन आपको बताई थी, देखते हुए चलिए रिवाइज कराता जा रहा हूं आपका। इसके बाद क्वालिफिकेशन मैं आपको बताता कौन नॉट क्वालिफाइड है अगर सिटिंग है, बताया था आपको president, vice president, governor, minister याद रखिएगा, मिनिस्टर चाहे यूनियन का हो स्टेट को। एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है, गलती नहीं होना चाहिए अब, ठीक है, दो बार बता चुका हूं इसी क्लास में। टर्म पांच साल टर्म होती है from the moment he actually और ही और शी टेक्स ऑफिस, ठीक है, जब से ऑफिस में एंटर करते हैं तब से लेकर पांच साल। UPSC कह देगी कि five years from the date election commissions declare someone as a winner in presidential election. आप कहेंगे नहीं, हम बहकाए में नहीं आएंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन डिक्लेयर करता है, उसके बाद एंटर्स अपॉन ऑफिस तो तब होता है ना जब शपथ दिला दी जाए, है कि नहीं। एलिजिबल फॉर री इलेक्शन, जैसे सीजीआई दिलाते हैं वहां पर शपथ, और eligible for re election, re election का मतलब है एन नंबर ऑफ टाइम, ठीक है, जब तक है जान और जब तक है समर्थन तब तक राष्ट्रपति आप बन सकते हो, ठीक है, कोई इसमें बार नहीं है एज की, कोई नंबर ऑफ टर्म्स की, ठीक है। प्रेसिडेंट का ऑफिस, प्रेसिडेंट पद से कोई दो तरीके से जा सकता है, जैसे कि अगर रिजाइन कर दे, ध्यान रखना रिजाइन हमेशा वीपी को करेंगे, वाइस प्रेसिडेंट को करेंगे। कई बच्चे कंफ्यूज होंगे कि सर सीजीआई को क्यों नहीं करवाया, सीजीआई को दिला देते रिजाइन, नहीं, कारण क्योंकि प्रेसिडेंट के एब्सेंस में प्रेसिडेंट का रोल निभाएगा कौन, वाइस प्रेसिडेंट। तो लॉजिक ये कहता है कि भाई प्रेसिडेंट जब भी आपको जाना हो तो रेजिग्नेशन ऑनरेबल वाइस प्रेसिडेंट को ही देना होगा, ठीक है। चलिए एक स्टेटमेंट और बनाते हैं यहां से, ठीक है, बताइएगा स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, ध्यान से सुनिए। Real value of my series is that you get these nuances of Indian polity, बारीकियां जहां पर UPSC आपको ट्रैप करने की कोशिश करेगी, ध्यान से सुनिए।
President may resign from his her from his her office by giving resignation address to honourable vice president, but such resignation can only be declared accepted when it is accepted slash ratified by both houses of parliament. यानी कि राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति साहब को देंगे, बिल्कुल सही बात है, लेकिन वो इस्तीफा तब तक एक्सेप्ट नहीं माना जाता जब तक कि लोकसभा और राज्यसभा से रेटिफिकेशन यानी कि सहमति उसको ना मिल जाए। Statement is true और फॉल्स? कम ऑन बताइए। True false, true false, fast. जितना ज़्यादा आप इंटरेक्टिव रखेंगे उतना इस लिमिटेड टाइम में हम ज़्यादा कर पाएंगे काम। कुछ बच्चे हो सकता है अभी सर्च कर रहे हो। देखिए आंसर है फॉल्स, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं कहा गया, लेकिन देखिए तब भी हमारे स्टूडेंट्स हैं कई सारे ट्रू ट्रू बता रहे हैं because वो आ गए हैं ट्रैप में। संचित, मयंक साहू, मंजीत, कितने सारे स्टूडेंट हैं। तो अगर मुझे पता है कि आपको कहाँ ट्रैप करना है, UPSC को तो पता ही है, है कि नहीं। दूसरी बात, अगर रिमूव करना है तो रिमूव केवल एक ही तरीके से हो सकता है, वो है इंपीचमेंट। अब जरा यहां पर एक और क्वेश्चन बना रहा हूं, जरा सुनिएगा, जवाब दीजिएगा, समझा तो मैं आपको दूंगा ही अभी। क्वेश्चन है, in case of president's removal the ground and reason is indicated in Indian constitution. यानी कि राष्ट्रपति, यस, यानी कि राष्ट्रपति पद से अगर किसी को महाभियोग द्वारा या राष्ट्रपति के पद से अगर किसी को हटाया जाए तो इस संबंध में प्रक्रिया और कारण जो है भारतीय संविधान में दिया हुआ है, मेंशन किया गया है, मतलब इंडिकेटेड है। कम ऑन, ट्रू और फॉल्स? प्रोसेस एंड रीजन। देखिए ये ब्यूटी है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की कि प्रोसेस भी बताया गया। हम बात करें आर्टिकल 61 की, ठीक है, अभी हम उस पर चर्चा करने वाले हैं। और दूसरी बात, जो ग्राउंड है वो वायलेशन ऑफ indian constitution है। Violation of Indian constitution is not defined, but this is mentioned कि वायलेशन ऑफ indian constitution के बेसिस पर हटाया जा सकता है। तो आंसर पता है क्या था? आंसर था ट्रू।
जरा आते हैं प्रोसेस पर आ जाइए जरा। सबसे पहले वन बाई फोर्थ, मतलब वन बाई फोर्थ जो मेंबर्स हैं, चाहे लोकसभा के हों चाहे राज्यसभा के हों, यानी कि दोनों में से किसी भी हाउस से इस प्रक्रिया को शुरू किया जा सकता है, ठीक है। वो एक्चुअली अपना इस संबंध में जब वो प्रपोजल रखेंगे, चाहे लोकसभा में स्पीकर के सामने, राज्यसभा में राज्यसभा चेयरमैन के सामने, तो इस संबंध में 14 डेज, मतलब प्रोसेस को शुरू करने से पहले 14 दिन का गैप होना चाहिए। प्रेसिडेंट साहब को उनका, उनको नोटिस देना चाहिए। प्रेसिडेंट साहब को, प्रेसिडेंट साहब इतने तैयारी करें कि भाई जो उन पर आरोप लगे हैं उसके संबंध में वो कैसे अपने आप को डिफेंड करेंगे, ठीक है। वो खुद या अपने रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू डिफेंड कर सकते हैं बिफोर सच इन्वेस्टिगेशन। ध्यान रखिएगा बात को। ये प्रक्रिया कहीं से भी स्टार्ट हो सकती है, मतलब लोकसभा से भी राज्यसभा से भी। ध्यान रखिएगा जिस भी हाउस से स्टार्ट होगी वहां पर मेजोरिटी चाहिए two by third of the total strength. यही एक ऐस, मतलब यही एक ऐसा केस है जिसमें two by third of the total strength is a mandatory majority. इतनी बड़ी बहुमत और कहीं मौजूद नहीं है इलेक्शन, मतलब किसी भी इलेक्शन में, रिमूवल में या किसी और प्रोसेस में, लेजिस्लेटिव प्रोसेस में, ठीक है। मतलब कॉन्स्टिट्यूशन का जो अमेंडमेंट है वो भी इससे ईजी है, देख रहे हैं, two by third of the total strength, ठीक है। जब लोकसभा से जैसे प्रोसेस को स्टार्ट किया तो लोकसभा से इतने स्ट्रेंथ से पास हुई, तो इसके बाद फिर दूसरे हाउस में जाएगी, दूसरे हाउस को इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा मैटर। मुझे ऐसा लगता है अगर यहां से भी एक ट्रैप बना देना कि द हाउस विच प्रपोजेस या स्टार्ट्स या introduce the impeachment process of honourable president is the house which investigate the matter, तो स्टेटमेंट वुड बी ट्रू और फॉल्स। तो कई बच्चे ट्रैप में आएंगे, ट्रू बताएंगे, जबकि ये गलत है। हमेशा जो इन्वेस्टिगेशन है वो सेकंड हाउस करेगा, यानी कि इस केस में जैसे लोकसभा से स्टार्ट हुआ तो second house is the investigation house, यानी कि राज्यसभा फिर इसमें इन्वेस्टिगेट करेगा, ठीक है। इन्वेस्टिगेट वो खुद भी कर सकता है या इन्वेस्टिगेशन वो करा भी सकता है, यहां पर भी एक ट्रैप है, ठीक है, बारीकियों को पकड़िए। अब इन्वेस्टिगेशन जब हो गई और उसमें पता लगा कि yes honourable president has done this, मतलब अब उनसे ऑनरेबल हटा लेना चाहिए क्योंकि उन्होंने वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किया है, तो ऐसे में फिर that matter is going to put to vote. जब उस मैटर को वोट पर रखा जाएगा तो फिर आपको वहीं पर एक और मेजोरिटी चाहिए, वही two by third of the total strength, यानी कि ये मेजोरिटी आपको दोनों हाउस से चाहिए, लेकिन सेकंड हाउस में पहले इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट एंड देन फिर वोटिंग, ठीक है। जब यहां से पास हो जाएगा, सेकंड हाउस से जैसे ही पास हो गया तो उसका मतलब है कि अब प्रेसिडेंट हट चुके हैं, प्रेसिडेंट इज इम्पीच्ड। अब ऐसा नहीं है कि लोकसभा राज्यसभा से पास कर अगर प्रेसिडेंट के पास भेजो, सर प्रेसिडेंट साइन कर दीजिए इस पर क्योंकि तभी आपको हटा मानेंगे। नहीं नहीं नहीं, प्रेसिडेंट के पास भेजने की जरूरत नहीं है। सेकंड हाउस से जैसे ही ये पास हुआ तो उसका मतलब है कि प्रेसिडेंट स्टैंड्स इम्पीच्ड। ये बात क्लियर है आपको? आर्टिकल 61 क्लियर है? Process, reason, but reason violation of constitution is indicated, but what is violation of constitution is not defined. तो मुझे लगता है कि अगर ये रीजन प्रोसेस शब्द जोड़कर कह दिया जाए तो बच्चा ट्रैप में आएगा, जैसे कि हमारे क्लास में बच्चे ट्रैप में आए ना।
क्वासी जुडिशियल प्रोसेस को हमने कहा क्योंकि सेकंड हाउस इन्वेस्टिगेट जब करता है मैटर को, वो नॉर्मल कोर्ट, कोर्ट की तरह काम नहीं करता। ऐसा नहीं है कि वो आईपीसी सीआरपीसी कहीं कहीं प्रोविजंस के आधार पर काम करेगा, इस वजह से क्वासी जुडिशियल, पूरी तरह जुडिशियल नहीं, राइट। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या करा, मोड भी बताया और ग्राउंड भी बताया। यहां से मैंने क्वेश्चन बनाया था कि कॉन्स्टिट्यूशन ने मोड भी बताया कैसे हटाया जाएगा और ग्राउंड भी बताया। ग्राउंड क्या है, वायलेशन, ठीक है। तो इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। छप्पन और इकसठ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं, ठीक है, 56 एंड 61। अब कंडीशंस क्या है प्रेसिडेंट के ऑफिस की? लोकसभा राज्यसभा के मेंबर नहीं हो सकते, इंटीग्रल पार्ट ऑफ पार्लियामेंट माने जाते हैं। एमपी एमएलए बने तो भाई उनको पहले वैकेट, मतलब जैसे वो प्रेसिडेंट बनेंगे तो उनको वैकेट करना होगा अपना ऑफिस, राइट। ही शैल, और वो प्रेसिडेंट साहब जो है कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं रख सकते, ऐसा नहीं किसी और सरकारी पद से भी कोई सैलरी रेम्यूनरेशन ड्रॉ कर रहे हैं, ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। राष्ट्रपति भवन जो उनको मिलता है विदाउट एनी पेमेंट और uh, अलग से कुछ डिडक्शंस के मिलता है, राइट। एमोल, जो उनके एमोल्यूमेंट्स होते हैं, अलाउंसेस होते हैं, वो पार्लियामेंट में बाय लॉ डिटरमाइन कर सकती है। लेकिन यहाँ पर एक और बात है कि ऐसा नहीं है कि जो राष्ट्रपति अभी काम कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए दो साल हुए हैं, अभी तीन साल बचे हैं, तो प्रेसिडेंट की सैलरी को अगर मान लीजिए वो कहें कि प्रेसिडेंट की सैलरी को कम कर देते हैं, नहीं। <clears throat> अगर कोई रिडक्शन वो करना चाहते हैं तो वो नेक्स्ट वाले प्रेसिडेंट पर लागू होगा, राइट। यानी कि उनकी टर्म में आप डिमिनिश नहीं कर सकते, ठीक है। क्या इंक्रीज कर सकते हैं? जी हाँ, इंक्रीज कर दो, वो तो अच्छी बात है। डिमिनिश क्यों नहीं कर सकते? इस वजह से नहीं कर सकते, ये स्टैंडर्ड प्रोसेस है, ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जजेस में भी लागू होता है कि भाई उनके कार्यकाल के दौरान आप उनकी सैलरी अलाउंसेस को कम नहीं कर सकते। ऐसा हो सकता है कि लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव मिलकर कहीं अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहे हों, राइट, क्योंकि प्रेसिडेंट के पास कुछ केसेस में सस्पेंसिव वीटो भी होती है, यानी कि वो पार्लियामेंट द्वारा जो बिल आया है उसको वापस भी भेज सकते हैं एक बार। तो अगर कोई प्रेसिडेंट ऐसी बातें कर रहे हैं तो उनको कंट्रोल करने के लिए वो करें कि चलो सैलरी डिक्रीज कर दें, मतलब ये एक इन प्रिंसिपल माना जाता है कि भाई आप उनके डिसएडवांटेज में ड्यूरिंग द टेनर ऐसा कोई काम नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो जैसे कि ये डिसाइड जो की जाती है पार्लियामेंट द्वारा फाइनेंस एक्ट के थ्रू डिसाइड करी जाती है, चेंज भी की जाती है, राइट। जैसे कि अभी पाँच लाख रुपए प्रति माह उनकी सैलरी है, राइट। अच्छा, और किस केसेस में पद से खाली होंगे भाई? अगर पाँच साल ही पूरे हो गए on the expiry of five years. चलिए यहां से एक क्वेश्चन बना लिया जाए, ठीक है, मजा तभी आएगा। क्वेश्चन सुनिए। In case president's tenure of five years is completed but due to some circumstances no election for the position of next president took place. In this case, vice president has to take over as acting president. Meanwhile, within six months, election commission has to ensure new election या इलेक्शन फॉर द प्रेसिडेंट. यानी कि अगर पांच साल पूरे हो गए हैं और किसी कारण से नए राष्ट्रपति का चुनाव नहीं किया गया तो ऐसे में ये राष्ट्रपति अपना पद छोड़ देंगे और उपराष्ट्रपति वो अब एक्टिंग प्रेसिडेंट बन जाएंगे, कार्यकारी राष्ट्रपति बन जाएंगे और अगले छह महीने में इलेक्शन कमीशन को नए राष्ट्रपति का चुनाव कराना होगा। तो मुझे बताइए स्टेटमेंट इज ट्रू और false? Come on fast, true और फॉल्स? आंसर है फॉल्स। ठीक है, कारण भाई अगर चुनाव नहीं हुआ तो ऐसे में जो अभी अभी प्रेसिडेंट है वही कंटिन्यू करेंगे एज प्रेसिडेंट, ठीक है ना, तो वाइस प्रेसिडेंट की नजर नहीं होनी चाहिए इस पर, ठीक है। बाय डेथ और बाय रेजिग्नेशन, तो डेथ की वजह से पद खाली हो सकता है, वैकेंट हो सकता है, रेजिग्नेशन की वजह से हो सकता है, ठीक है। रिमूवल बाय इंपीचमेंट की वजह से हो सकता है, जिसकी हमने बात की, right. Otherwise on the setting of his election aside, यानी कि अगर उनके पद से जुड़ा हुआ कोई विवाद था और ऐसे में निष्कर्ष निकल कर आया सुप्रीम कोर्ट द्वारा कि भाई जो प्रोसेस था उसमें फ्रॉड था, फॉल्टी था और हम नल एंड वॉइड डिक्लेयर करते हैं इलेक्शन को, ऐसा होता है तो इस संबंध में भी वो प्रेसिडेंट का पद खाली माना जाएगा और ऐसे में जो वाइस प्रेसिडेंट होंगे वो एक्टिंग प्रेसिडेंट की भूमिका में आ जाएंगे। लेकिन यहाँ से क्वेश्चन बन, बनते हैं बनाते हैं। जैसे मान लीजिए संचित है हमारी क्लास में, संचित रंगारे, तो मान लीजिए उन्होंने राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा, मिनिमम एज आपको पता है थर्टी फाइव ईयर्स है। संचित की एज बाई चांस थर्टी टू थी, बट इन्होंने अपने कुछ पेपर्स को फॉर्ज किया और फॉर्ज करके मतलब फ्रॉड के तरीके से इन्होंने इलेक्शन में उतर गए। बाई चांस इन्हें सपोर्ट भी मिल गया और ऐसे प्रेसिडेंट बन गए, ठीक है। अब छः महीने तक, सात महीने तक ही प्रेसिडेंट थे और इनके खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट में केस गया कि भाई वो तो फॉल्टी था, बेसिस ही रॉन्ग है। तो बेसिस रॉन्ग है, पता लगा कि जी बिल्कुल सही बात है, तो फ्रॉड हुआ है, तो फ्रॉड हुआ है तो अब ये राष्ट्रपति नहीं रहेंगे, राइट। अगर डिक्लेयर हो जाता है इलेक्शन नल एंड वॉइड हो जाता है। पॉइंट ये है कि इन सात महीनों में जो संचित ने जितनी फाइल्स पर साइन किया है, जिन जितने ऑर्डर्स पर साइन करा है, तो वो ऑर्डर लॉ की तरह इंप्लीमेंट रहेंगे या फिर वो नल एंड वॉइड हो जाएंगे, बताइए। वो order as it is continue रहेंगे क्योंकि राष्ट्रपति साहब संचित तो गए, राइट, अभी वाइस प्रेसिडेंट एक्टिंग प्रेसिडेंट की भूमिका में और नए चुनाव की तैयारी है। लेकिन ये जो फ्रॉड वाले हमारे प्रेसिडेंट बने संचित रंगारे, इन्होंने जो इत, इतने छह सात महीने जो फाइल साइन करी वो एज इट इज कंटिन्यू रहेंगी या नहीं रहेंगी? आंसर है जी हाँ रहेंगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं। कारण क्योंकि संचित एज अ प्रेसिडेंट जो है उनके पास मेजर जो पावर है वो डिस्क्रिशनरी नहीं है, वो on the aid and advice of council of minister है, तो वो तो पोजीशन है और उस पोजीशन पर जो भी होगा उसको aid and advice council of minister के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो ऐसे में जो इन्होंने फैसले लिए थे वो एज इट इज कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है, वो हटेंगे नहीं। क्लियर है बात?
अब इलेक्शन, अब ये मैंने बताया आपको कि अगर पाँच साल का टर्म खत्म हो जाए तो इलेक्शन होता है, ये मस्ट है कि उससे पहले इलेक्शन हो जाता है, मतलब पाँच साल का वेट नहीं किया जाता, इलेक्शन कमीशन पहले इलेक्शन करा लेता है, ठीक है, जिससे कि ऐसी स्थिति ना हो जाए कि वो पाँच साल पूरा हो गया और अभी हमारे पास कोई नेक्स्ट प्रेसिडेंट नहीं है। आउटगोइंग प्रेसिडेंट तब तक रहते हैं जब तक कि सक्सेसर नहीं आ जाता। इस बीच वाइस प्रेसिडेंट का कोई स्कोप नहीं है कि वो बन जाए एक्टिंग प्रेसिडेंट, ठीक है ना। जितनी जल्दी हो सकता है इलेक्शन कमीशन इलेक्शन को कराती है, छः महीने से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए, ठीक है। VP acts as president until new president is elected, article 65 sub clause 1। मतलब ये उस केस में होता है जैसे कि अगर मान लीजिए vacancy due to these reasons like death हो गया, राइट, रेजिग्नेशन हो गया, तो उसमें जो है वीपी रहते तो हैं, वीपी प्रेसिडेंट बन जाते हैं, बट वो भी किस लिए बनते हैं कि भाई छः महीने के अंदर नए राष्ट्रपति का चुनाव होना है। यहाँ पर हमारा और यूएसए का कॉन्स्टिट्यूशन अलग है। यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन में अगर प्रेसिडेंट रिजाइन कर दे, मान लीजिए जैसे वहाँ चार साल टेनर है, दो साल में रिजाइन कर दिया, तो ऐसे में बाकी दो साल के लिए जो उपराष्ट्रपति होता है वो राष्ट्रपति बन जाता है वहाँ पर, ठीक है, ऐसा होता है। लेकिन हमारे यहाँ उपराष्ट्रपति को इतनी ज़्यादा सपने नहीं दिए गए, सीधा कहा गया कि भाई देखो एक्टिंग का मतलब है टेम्पररी, ठीक है, टेम्पररी ही रहोगे आप, कभी प्रेसिडेंट नहीं, प्रेसिडेंट के लिए तो इलेक्शन लड़ना पड़ेगा आपको, समझ रहे हैं। तो ऐसे में आप छः महीने रह सकते हो, छः महीने के अंदर वो इलेक्शन कमीशन चुनाव कराएगी, ठीक है, ऐसा नहीं कि रिमेनिंग पीरियड तक आप रहोगे। और मान लीजिए दो साल के बाद अब हमारे जो राष्ट्रपति साहब उन्होंने रिजाइन दे दिया, छः महीने के लिए वाइस प्रेसिडेंट साहब थे, इतने में चुनाव हो गया। चुनाव होकर अब जो नया राष्ट्रपति बनेगा वो क्या रिमेनिंग पीरियड रहेगा कि भाई पाँच साल होता था, पिछले राष्ट्रपति दो साल ही रह कर गए, चलो मैं तीन साल पूरे करूंगा, नहीं, उसको अब पूरा पाँच साल का टेन्योर मिलेगा, टेंशन वाली बात नहीं है। क्लियर? क्लियर है बात? टेम्पररी अनेबल, मान लीजिए जैसे मैं राजेंद्र प्रसाद जी का किस्सा आपको बताता हूं, जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे, तो वो डेढ़ महीने के लिए यूएस गए, बीच में ऐसे ही पंद्रह दिन के लिए वो he was in Moscow, right, Russia USSR के साथ हमारे क्लोज रिलेशंस थे और वहाँ पे स्टेट विजिट की ज़रूरत थी, तो राजेंद्र प्रसाद जी गए हुए थे। तो उस दौरान कौन हमारे यहाँ पर रहेगा, वहाँ पर प्रेसिडेंट कौन रहेगा, जो राधा कृष्णन जी थे वो एक्चुअली जो वाइस प्रेसिडेंट थे वो एक्टिंग प्रेसिडेंट की भूमिका में थे, ठीक है। तो जब वो एक्टिंग प्रेसिडेंट की भूमिका में है तो यानी कि जो सारी जिम्मेदारी है जो प्रेसिडेंट की है वो जो है वो निभा रहे थे, ठीक है। अगर मान लीजिए एक और केस है, जैसे during the last time of doctor Rajendra Prasad he was very ill. अब यहाँ पर एक क्राइसिस हो गया था कि अगर राष्ट्रपति फिजिकली फिट नहीं है और मतलब कुछ बॉडी या माइंड से इन्फर्म हो गया है, राइट, और वो अपनी भूमिका सही से अदा नहीं कर सकता, तो ऐसे में कौन डिसाइड करेगा कि राष्ट्रपति फिट नहीं है काम करने के लिए, इस वजह से इस भूमिका को वाइस प्रेसिडेंट को दे दो एज एक्टिंग प्रेसिडेंट। तो जब ये UPSC क्वेश्चन पूछेगी ना तो कई बच्चे दिमाग लगा देंगे और खुद लीगल एक्सपर्ट बन जाएंगे, कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट कहेगा ऐसा, और वो ऐसा स्टेटमेंट बना देगा, in this case Supreme Court is going to take decision as mention in Indian constitution. Indian constitution में ऐसा कुछ है ही नहीं, क्योंकि ये इशू डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के दौरान बन गया था। आ रही बात समझ में? तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ नहीं कहा गया कि अगर मान लीजिए राष्ट्रपति साहब बीमार हैं, कोमा में चले गए, तो अब इनको हटाकर नया इलेक्शन करा दो, ऐसा कुछ कहा ही नहीं गया। तो वो तो ये था कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने खुद कह दिया कि भाई अब, अब जो है एक्टिंग प्रेसिडेंट आप होंगे, और अपनी विल उन्होंने खुद वहाँ पर शो कर दी। फिर फाइनली उनकी डेथ हो गई थी, फिर वहाँ पर नेक्स्ट इलेक्शन हुए थे, राइट। तो पॉइंट है कि जब तक राष्ट्रपति साहब जिंदा हैं, उन्होंने रिजाइन नहीं किया है, इम्पीचमेंट थोड़ा ना कर दोगे कि भाई तबीयत खराब है तो इम्पीचमेंट कर दोगे, कोमा में है तो, राइट। रेजिग्नेशन उन्होंने दिया नहीं, डेथ अभी हुई नहीं, इम्पीचमेंट हुआ नहीं, तो ऐसे में जो भी वाइस प्रेसिडेंट है अगर वो काम नहीं कर रहे, वो केवल एक्टिंग प्रेसिडेंट की भूमिका में आएगा, आप कोई नया इलेक्शन नहीं करा सकते तब तक, राइट। तो यहाँ पर एक लीगल इशू बन गया था ये, तो ये तो आपको पता लग गई बात। Now nature of power of president, nature क्या है? तो देखिए यहाँ पर प्रेसिडेंट की पावर में ना बड़ा वेरिएशन है, कहाँ पर एग्जीक्यूटिव पावर भी हैं, मिलिट्री पावर भी हैं, डिप्लोमेटिक पावर भी हैं। इंटरेस्टिंग है, जब भी एग्जीक्यूटिव पावर की बात आएगी तो सीधे से एक चीज़ क्लिक कर जानी चाहिए आपके दिमाग में कि यार वो जो power to appoint prime minister, council of minister and position और वेरियस कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट, तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट हैं वो अपनी एग्जीक्यूटिव पावर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Powers and duties of the president ये हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, यानी कि लेक्चर 18 यूनियन एग्जीक्यूटिव पार्ट 2। मुझे लगता है कि आज के सेशन से आपको क्लैरिटी मिली होगी। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा जिससे इस सीरीज को मोमेंटम मिलता रहे। बाकी मैं आपको बता दूं कि PSIR Optional का न्यू बैच लॉन्च हो चुका है, admissions are going on, seats are filling. तो जो लोग टारगेट कर रहे हैं 310 प्लस मार्क्स, एक मतलब एक डायरेक्शन, एक कंटेंट और उसका लगातार रिवीजन और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हमारे साथ, so that's how you are going to score maximum, ठीक है। तो क्लासेस, लाइव क्लासेस होती हैं ऑफलाइन, ऑनलाइन, मतलब हमने इस बार हाइब्रिड रखा है, हाइब्रिड इन द सेंस कि वैसे क्लासेस आपकी ऑनलाइन होंगी, राइट। उसके बाद जो हमारा P2I वाला बैच है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू वाला, जो लोग उसमें भी स्टेप अप करते हैं, तो जो जितने भी लोग प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उनको मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम में हम ऑफलाइन भी तैयारी कराएंगे, जहां पर आपकी ऑप्शनल की तैयारी ऑफलाइन विदाउट एनी कॉस्ट, यानी कि रहना खाना एकेडमिक्स कोई फीस नहीं, वो study iq कराएगा। It's an amazing opportunity, right. तो अभी सीट्स इसमें ओपन है क्योंकि ऑफलाइन है और रहना खाना everything is going to take care of by study iq, तो इसमें हमने लिमिटेड सीट्स रखी हैं।
तो आप studyiq dot com पर जाएंगे और आप P two I P S R optional join करेंगे यूजिंग कोड त्यागी लाइव, तो आपको अभी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और त्यागी लाइव आप कोड यूज़ करेंगे और शशांक त्यागी फॉर यू आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आगे तक आपको कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो I am there for you, right. Course पूरी पूरी कोर्स जर्नी में my full support will be with you, ठीक है। कोई डाउट होता है आपका कोई, ठीक है, चलिए कल मिलते हैं, ख्याल रखिए।